आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ज़बरदस्त इंपॉर्टेंट एजुकेशनल अपडेट्स डिस्कस करने वाले हैं जो आज के मुख्तलिफ तेलुगु अखबारात में आए, जो कि आपके ग्रुप्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और DSC Mega DSC के इंतज़ार में जो लोग हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से, और कल तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक वेब नोट जारी किया गया certificate verification से रिलेटेड, उसके बारे में और भी एक दो तीन अपडेट्स हैं जो कि एग्जाम के आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे गुजारिश है कि हमारे इस सीरीज़ को और इस इनिशिएटिव को, इस पहल को सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। और हमारे वीडियोज़ को कई लोग देख रहे हैं आजकल हालिया अरसे में, लेकिन अक्सर लोग लाइक नहीं कर रहे, तो उनसे भी मेरी खास तौर पे गुजारिश है कि आप हमारे इस काम के लिए आपका इंकरेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो सबसे पहला जो न्यूज़ है मैं आपको वन बाय वन बता देने वाला हूँ। एक तो ये है कि सिंगरेनी कैलोरीज आपको मालूम है, उसमें जो है कुछ एक जॉब के जॉब नोटिफिकेशन से रिलेटेड एक अपडेट है, और साथ में जो है ग्रुप टू और ग्रुप थ्री में एडिशनल पोस्ट के बारे में है दूसरा अपडेट। तीसरा certificate verification से रिलेटेड कल तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक वेब नोट जारी किया गया, और इसी तरह हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का ग्रुप वन के नोटिफिकेशन पे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, इसमें खास तौर पे जो विमेन candidates हैं उनके लिए एक अफसोस की बात है, तो उनसे भी गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़रूर देखिए। और इसी तरह आंध्र प्रभा में आ, एक और न्यूज़ अपडेट ये आया कि जो तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के एम्प्लॉयज़ हैं उन पर कड़ी निगरानी हो रही बोल के। और जो लास्ट अपडेट है वो ये है कि Mega DSC पे जो कि आंध्र प्रभा न्यूज़पेपर में आया वो बताने वाला हूँ। तो ये सब चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो कल जो है deputy chief minister of Telangana Bhatti Vikramarka जो है उन्होंने जो है सिंगरेनी डिपार्टमेंट के आला ओहदेदारान के साथ मीटिंग करे थे, और उन्होंने इस मौके पे बोले कि सिंगरेनी कैलोरीज में आगे चल के 485 पोस्ट को मंजूर किया जाएगा, जिसमें से 317 डायरेक्ट recruitment के जरिए नए लोगों को फिल किया जाएगा, और इसके अलावा 168 जो है इंटरनल जॉब पोस्टिंग के जरिए उनको फिल करेंगे। तो इस बारे में जो है हम आगे चल के सिंगरेनी कैलोरीज बहुत ही ज़बरदस्त जॉब रहता, तो आगे आने वाले दिनों में इस डिपार्टमेंट, इस इदारे की तरफ से भी जो है हम लोग एक जॉब नोटिफिकेशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दूसरा अपडेट ये है कि ग्रुप टू और ग्रुप थ्री में एडिशनल पोस्ट पोस्ट ऐड किए जाएंगे। तो आपको तो मालूम है ग्रुप टू और ग्रुप थ्री के मामले में एक बहुत बड़ा मसला यह हुआ था कि इसके एग्जाम के डेट का ऐलान तक नहीं किया गया। हालांकि ये आपको तो मालूम है 2023 जनवरी फरवरी में लोग अप्लाई करें, ऑलमोस्ट तेरह चौदह महीने हो गए, लेकिन अभी तक इसके एग्जाम का डेट तक ऐलान नहीं करें। अब यहाँ पे यह है कि कांग्रेस की जो गवर्नमेंट आई दिसंबर में, ये लोग बोल रहे हैं कि ग्रुप टू के जो मौजूदा 783 पोस्ट हैं और ग्रुप थ्री के जो 1373 पोस्ट हैं, तो आने वाले दिनों में ये तेलंगाना टुडे न्यूज़पेपर में ये अपडेट आया, आने वाले दिनों में हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जो 783 ग्रुप टू के पोस्ट है इसमें 100-150 पोस्ट ऐड हो सकते और ग्रुप थ्री के नोटिफिकेशन में मजीद कुछ एक 200-300 या उससे थोड़ा कम, थोड़े कम पोस्ट ऐड होने के चांसेस है। तो ये हम लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है, थोड़ा सा कॉम्पिटिशन कम हो सकता और नए लोगों को मौका मिल सकता। तो इस सिलसिले में जो है आ, ये बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में एक सप्लीमेंट्री नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। हमारा तीसरा एजुकेशनल अपडेट वो ये है कि कल तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक वेब नोट का वेब नोट को जारी किया गया, जिसमें बताया गया कि अब तक कई पोस्ट का जे आर लिस्ट जारी किया गया, जनरल रैंकिंग लिस्ट को जारी किया गया। तो अब जैसा आपको मालूम है Group 4 का जनरल रैंकिंग लिस्ट आया, इसी तरह आपका ड्रग इंस्पेक्टर का आया, हॉर्टिकल्चर ऑफिसर का आया और असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर के जॉब्स के जो है इस सिलसिले में जो जनरल रैंकिंग लिस्ट आए, तब आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, खासतौर पे Group 4 के उम्मीदवारों से गुजारिश है कि इस बात को गौर से सुनिए कि किसी भी वक्त certificate verification का डेट आ सकता और आने वाले दिनों में इलेक्शंस होने वाले हैं और ये जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स रहते अक्सर रेवेन्यू डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किए जा सकते और अगर आप अब लापरवाही करेंगे, देर करेंगे तो आने वाले दिनों में रेवेन्यू डिपार्टमेंट के ऑफिसर जो है इलेक्शन ड्यूटी पे रहते, तो मुमकिन है कि आप जाएंगे उस वक्त आयन वक्त में परेशान होने वाले हैं। तो आप लोग क्या करना कि अपने एजुकेशनल जितने डॉक्यूमेंट्स है, खास तौर पे अगर आप फर्स्ट से लेके सेवन तक स्कूल में पढ़े हैं तो अपना बोनाफाइड ज़रूर साथ रखिए, नहीं है तो जो है अगर आपका कहीं दूसरी जगह है तो उसको लाइए। और अगर आप क्या किसी रिजर्वेशन के अंडर में आते, ई डब्ल्यू एस के अंडर आते तो अपना Certificate साथ में रखिए। और अगर बी सी के उम्मीदवार हैं तो ज़रूर नॉन क्रीमी लेयर Certificate अपने साथ ज़रूर रखिए। ये सारी चीज़ें अपने साथ रखने की वजह से क्या होता है कि आयन वक्त में आप परेशान नहीं हो सकते। कल पब्लिक सर्विस कमीशन ने क्लियरली ये बताया गया कि किसी भी वक्त certificate verification का डेट आ सकता, तो पहले से ही उसकी तैयारी कर लीजिए, आयन वक्त में परेशान होने की जरूरत नहीं। तो इससे बात साफ जाहिर हो रही है कि आने वाले दिनों में Group 4 के मामले में ये ये जन जो अपना मेरिट लिस्ट है ये आने वाला है। तो हो सकता है कि कभी भी किसी भी वक्त आने वाले दिनों में एक दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर ये होने वाला है। और एक तीसरी चीज़, जो तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट एजुकेशनल अपडेट ये है कि आपको मालूम है कि पहले तेलंगाना में वर्टिकल रिजर्वेशन का सिस्टम था, अब क्या हुआ कि हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन आया। तो अब मिसाल के तौर पे ग्रुप 1 का अगर हम नोटिफिकेशन लेंगे तो उसमें पहले 503 पोस्ट थे, 503 पोस्ट थे। उसमें वर्टिकल रिजर्वेशन जब था बीआरएस की गवर्नमेंट के टाइम पे, तो एक नोटिफिकेशन में खुद बाज जो रोस्टर रहता जॉब्स का, उसमें यह बताया जाता कि ये जॉब खातून के लिए है, ये जॉब विमेन के लिए है, ये जॉब विमेन कैंडिडेट के लिए है, वो वर्टिकल रिजर्वेशन। तो 503 पोस्ट में ये बताया गया कि 225 पोस्ट विमेन के लिए रहेंगे। इस तरह अलग एक, एक कैटेगरी बना के विमेन के लिए मुख्तस कर दिया गया था। अब क्या हुआ, वो वर्टिकल रिजर्वेशन को कांग्रेस की गवर्नमेंट ने रद्द कर दिया और उसकी जगह पे हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन लाया। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन इससे पहले कई बार बोल दिया, लेकिन अभी मैं आपको और आसान तरीके से बता देता हूँ सिंपल अंदाज में। वो ये है कि जितने पहले क्या था कि वर्टिकल में क्या विमेन के लिए अलग रिजर्वेशन रहता था, मतलब जो भी हो पूरे रिजर्वेशन के साथ साथ एक विमेन के लिए भी 33% रिजर्वेशन ऐसा अलग था। अब क्या हो गया कि हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की वजह से क्या हो गया कि एससी कैटेगरी में जितना रिजर्वेशन है उसमें से 33% विमेन के लिए, एसटी कैटेगरी में जो रिजर्वेशन है उसमें से 33% विमेन के लिए, बीसी कैटेगरी में BCA, BCB, BCC, BCD, BCE category में जितना रिजर्वेशन है उसमें से 33% विमेन के लिए, इस तरह से हर कैटेगरी में 33% कर दिया गया और खासतौर पर जो विमेन के लिए अलग से था उसको खत्म कर दिया गया। तो इस तरह से आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, जो, जो मेजर इंपैक्ट पड़ा कि जो पुराना नोटिफिकेशन था जिसको अभी कांग्रेस ने चार पांच दिन पहले रद्द कर दिया था कांग्रेस की हुकूमत ने 503 पोस्ट का, उस हिसाब से देखा जाए तो विमेन को 225 जॉब मिल रहे थे। और अब जो है ये जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के सिस्टम की वजह से विमेन को कितने जॉब्स मिल रहे हैं, एक तरह से मैं अभी आपको बताने वाला हूँ 109 पोस्ट तक मिल सक रहे। और एक खास बात यह है कि कुछ जॉब कैटेगरीज ऐसे हैं जिसमें 3 से कम जॉब्स है, क्योंकि 33% रिजर्वेशन है तो कम से कम 3 जॉब्स रहना।
कुछ जॉब्स है जैसा मैं अभी आपको बताता हूँ, डिस्ट्रिक्ट ट्राइबल वेलफेयर ऑफिसर, ये ग्रुप वन के कैटेगरी में इसमें सिर्फ दो पोस्ट हैं। ये दो पोस्ट में जो पो-, ज-, ज-, जिन जिन जॉब कैटेगरी में तीन से कम है वहां पर फिर विमेन रिजर्वेशन का इतलाक नहीं हो रहा, बल्कि उसको भी जनरल कैटेगरी में फिल करने वाले हैं। तो ये जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है एक तरह से जो विमेन कैंडिडेट है उनके लिए, ये नमस्ते तेलंगाना के अखबार के रेफरेंस से बता रहा हूँ कि उनके लिए उनके जो अपॉर्चुनिटीज है उसको कम कर सकता। बट एनीवे हम लोगों को मायूस होना नहीं है, बल्कि ये एक जनरल बात बता रहा हूँ मैं। इसमें जो है अगर कैंडिडेट उस लेवल का और उस लायक बन गया, उस मतलब टैलेंट या अच्छा स्कोर कर लिया, तो मेरे को ऐसा नहीं लगता कि कोई ज़्यादा मेजर फर्क पड़ेगा। लेकिन ये कुछ टेक्निकल बातें थी जो मैं आप हजरात के सामने ला रहा हूँ। और एक चौथा एजुकेशनल अपडेट ये है कि आंध्र प्रभा न्यूज़पेपर में आया कि तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन में जो है इस वक्त जितने मुलाजिमीन हैं उन पर कड़ी निगरानी की जा रही है। आपको तो मालूम है जो नए अभी चेयरमैन हैं महेंद्र रेड्डी, ये एक्स डीजीपी थे, पुलिस बॉस थे नो, एक दौर में पाँच साल तक जो है डीजीपी थे तेलंगाना के। तो ये बताया जा रहा है कि अब आने वाला, आज तो बाईस, अ, फरवरी है, कल तेईस फरवरी से जो है ग्रुप वन के नोटिफिकेशन में जो है जैसा एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है वो तेईस फरवरी से शुरू होने वाला है। आप हजरात से गुजारिश है कि इसमें बिल्कुल ताखीर मत करिए और जल्द से जल्द अप्लाई करने की कोशिश करिए। तो कल से जो है एप्लीकेशन प्रोसेस शुरू होने वाला है और एप्लीकेशन रिकॉर्ड्स ले, से लेकर डेटा सिक्योरिटी और question paper preparation, exam management और वैल्यूएशन, ये सब कामों के लिए प्रोसेस शुरू होने वाला है। तब ये बता रहे हैं, उस न्यूज़पेपर में आया आंध्र प्रभा में, ये बताया जा रहा है कि एक डिपार्टमेंट जो तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के एम्प्लॉयज़ है, अलग अलग डिपार्टमेंट, उसमें भी अलग अलग शोबे रहते हैं, तो एक शोबे का जो ऑफिसर है दूसरे शोबे में जाने पर पाबंदी है। अगर जाना ज़रूरी है तो अपने ऑफिसर से भी परमिशन लेना और जहां उनको दूसरे डिपार्टमेंट में जाना है उनसे भी परमिशन लेना। इतना सख्त अंदाज में उन पर कड़ी निगरानी की जा रही है। ये इसलिए कि आपको तो मालूम है कि पेपर लीक हुआ था और इससे पहले जो पेपर लीक हुआ था वो उस बोर्ड मतलब कमीशन के अंदरूनी एम्प्लॉयज़ की गलत हरकतों से ये पेपर लीक हुआ था। तो अब ये बोर्ड, ये जो कमीशन है, इसकी भी कोशिश है कि जो एग्जाम एस्पिरेंट्स है उनके अंदर एतमाद के माहौल को बहाल किया जाए, तो इस सिलसिले में ये कड़ी निगरानी की जा रही, जो कि हमारे लिए एक बहुत अच्छी बात है। और एक लास्ट अपडेट ये है कि Mega DSC के बारे में, ये भी जो है अपने आंध्रा प्रभा न्यूज़पेपर में आया, वो ये है कि Mega DSC का जो नोटिफिकेशन है ये ग्यारह हज़ार पोस्ट के साथ एक हफ्ते के अंदर अंदर जारी होने वाला है। कई लोग ये पूछ रहे कि सर आप बार बार बोल दिए अब तक एक हफ्ते के अंदर, एक हफ्ते के अंदर, पूरा फरवरी ख़त्म पे है। मैं आप लोगों को एक सीरियस बात बताना चाहता हूँ, आप बुरा ना माने तो, वो ये है कि अपना काम है एग्ज़ाम की तैयारी करना, अपना काम जो है टेक्निकलिटीज़ में या फिर आ, न्यूज़ में, न्यूज़ के चक्कर में पढ़ना नहीं है। कई ऐसे लोग रहते हैं जो नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी शुरू करते हैं, यकीन मानिए तीन से चार महीने में कोई बड़ी तैयारी नहीं हो सकती। तो इसलिए मेरी गुजारिश है कि नोटिफिकेशन आने वाला है, आना ही आना है। इसलिए कि लोकसभा इलेक्शंस का कोड नाफिज होने से पहले इन लोगों को बेरोज़गार अफराद के दरमियान जाके ये बताना है कि हम Mega DSC का नोटिफिकेशन जारी करें, हम लोगों को वोट दो। कांग्रेस के लिए ज़रूरी है, मौत ज़ीस्त का मामला है, वो लोग तो लाने वाले हैं कैसा भी। बस बस मसला क्या है जो मैं इतने दिनों से अखबारात में पढ़ रहा हूँ वो ये है कि कितने पोस्ट होना, गवर्नमेंट ये चाह रही ज़्यादा दिखना बोल के दस हज़ार, बारह हज़ार, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार है ना, लेकिन ये बताया जा रहा है कि प्रमोशन और ट्रांसफर के इशू की वजह से दस हज़ार चिल्लर ही पोस्ट बन रही। तो टेक्निकल चीज़ यही है, बाकी नोटिफिकेशन रोकने की बात नहीं, आप अपनी तैयारी जारी रखिए, जिस वक्त नोटिफिकेशन आता है ना उसके बाद आपके पास टाइम नहीं रहता, तो लिहाजा उस पर फोकस करिए। और एक लास्ट अपडेट ये है, आपको थोड़ा थोड़ी हंसी भी आती है सुन के कि जो कांस्टेबल उम्मीदवार जो अभी आपको तो मालूम है उनकी मेरिट लिस्ट जारी हुआ, सिलेक्शन का लिस्ट जारी हुआ, उसके बाद जो है तकरीबन नौ हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों को कांस्टेबल उम्मीदवारों में नौ जो जो क्वालिफाई हुए उनको ट्रेनिंग के लिए बुलाया गया परसों। तो नौ हज़ार तीन सौ तैंतीस में आए कितने लोग? तकरीबन थर्टी छः हज़ार पाँच सौ लोग ही ट्रेनिंग के लिए आए। थर्टी परसेंट लोग जो सिलेक्शन होने के बावजूद ट्रेनिंग के लिए नहीं आए। तो ये एक अलग ही मामला है कि सिलेक्शन होने के बाद ट्रेनिंग के लिए आने की मतलब ऐसी नौबत आ गई कि लोग आ रहे नहीं, कांस्टेबल बन गए, यूनिफॉर्म जॉब है, उसके बावजूद लोग जो है अपने ट्रेनिंग के लिए नहीं आए। तो हो सकता है इसके दो वजूहात है, एक वजह ये हो सकती है कि उनको कहीं और जॉब मिल गई, या फिर ये भी वजह हो सकती है कि कुछ पुलिस के केस जो रहते बाज़ लोगों पर, इसकी वजह से भी बाज़ लोग ट्रेनिंग तक नहीं आते। बहरहाल जो भी है एक अजीब बात है, जॉब मिल गई लेकिन जो है जो क्या बोलते हैं ट्रेनिंग के लिए उनको बुलाया गया तब भी नहीं आए। खैर कोई बात नहीं। तो आई होप ये जो सेशन है ये आपको अच्छा लगा। आपका फीडबैक ज़रूर दीजिए कमेंट की शक्ल में। Thank you so much.